हरे कृष्णा, मैं कृष्णवंदना JagannathKitchen में आप सबका स्वागत करती हूँ। आज हम अपने जगन्नाथ जी के लिए Sooji ka handvo बनाने जा रहे हैं। इसको आप चाहे Sooji का चीला भी बोल सकते हैं, अलग-अलग जगह इसको अलग-अलग नाम से पुकारते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पर एक बाउल लेना है और उसमें हमने 1 कप Sooji लिया है। 1 कप Sooji लेने के बाद में उसी का नाप लेके हमें इसमें दही ऐड करना है। तो दही का मैंने यहाँ पर छाछ बनाया है, थोड़ा सा पानी डाल के उसको मथ लिया है। आधा कटोरी दही और उसमें आधा ही कप पानी डाल के मथ लें। अब इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और आपको बैटर थोड़ा गाढ़ा लगे बाद में तो आप इसमें थोड़ा सा और छाछ अपना ऐड कर सकते हैं। और आपको कभी भी ये रेसिपी बनाने का मन हो तो आपको इसे ज़्यादा देर नहीं गलाना है, 1 घंटे में ये अच्छे तरीके से गल जाती है Sooji और आप बना सकते हैं। तो यहाँ हमारा जो Sooji है हमने अच्छी तरीके से मिला लिया है। अब इसको मैं तकरीबन 1 घंटे के लिए ढक के रख दूँगी। तब तक करते हैं बाकी की तैयारियाँ, सब्जी जो जो हमें इसमें ऐड करनी है। तो यहाँ मैंने सबसे पहले स्वीट कॉर्न लिया है 1 कटोरी, हरी मिर्च को चॉप कर लिया है, 3 टमाटर को बारीक काटा है, 1 कप है ये, और हरे धनिया को भी चॉप कर लिया है। आलू आप इसमें बारीक काट के ऐड कर सकते हैं और अपनी मन पसंदीदा सब्जी भी। अब यहाँ 1 घंटा हो गया है। अब इसमें हम 1 चम्मच नमक डालेंगे और नमक डालने के बाद में इसको हम चलाएंगे। और देखिए आपको दिख रहा है का-, पहले से काफ़ी ज़्यादा ये फूल गया है और आपको इसको ज़्यादा पतला नहीं रखना है, बस इतना ही ये गाढ़ा रहे। अब आती है बाकी के मसाले, इसमें हमें कौन-कौन से मिलाने हैं। इसमें ज़्यादा मसाले नहीं मिलाने होते हैं, बस यहाँ मैंने 1 चम्मच कश्मीरी मिर्च ऐड करी है। नमक और मिर्च डालना है और अपनी मन पसंदीदा सब्जी आप इसमें ऐड कर दें। इसको अच्छे तरीके से मिलाने के बाद में अब हम यहाँ अपनी हरी मिर्च ऐड करेंगे। हरी मिर्च को मैंने बारीक चॉप किया है और इसका बीज निकाल दिया है। हरी मिर्च डालने के बाद में हम यहाँ स्वीट कॉर्न डालेंगे। आपके पास जो भी सब्जी अवेलेबल हो आप उसके साथ भी इसको बना सकते हैं। टमाटर 1 कप अपने टमाटर आप इसमें थोड़ा और भी बढ़ा सकते हैं यदि आपको खट्टा पसंद है तो। हरा धनिया, अब इसको हम मिलाएंगे।
अच्छी तरीके से इसको मिक्स करना है। इसको मिक्स करने के बाद आप इसको लगभग पाँच मिनट ढक के रख दें। और देखिए हमारा ये हांडवा का जो मिश्रण है वो तैयार हो गया है। चलो अब हम इसमें आलू भी मिक्स कर देते हैं। मेरा मन नहीं था आज आलू डालने का, पर मैं आपको बता दूं इसमें आपको जो आलू है वो बिल्कुल बारीक बारीक काटना है। आपको दिख रहा है ना, छोटा छोटा मैंने काटा है। इसी तरीके से काट के इसको आपको वापस मिक्स करना है। सब्जी आपको जो पसंद हो, मैं वापस रिपीट कर रही हूँ, वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और इसको आपको नाश्ते के अलावा आप इसको जब भी, भी लगेगा कि भाई मेरे को सब्जी बनाने का मन नहीं है, रोटियां चपाती अब नहीं खानी है, आप इसको बनाएं। और ये बहुत ही डिलीशियस होता है। तो पाँच मिनट के लिए मैं इसको अब ढक रही हूँ। पाँच मिनट ढकने के बाद में देखिए ये इस तरीके से हो जाएगा और इसको हमें इतना ही गाढ़ा रखना है, पतला नहीं हो। अब मोटे तले वाली कढ़ाई लेनी है। कढ़ाई में हम एक चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल आप इसमें मस्टर्ड ऑयल के अलावा कोई भी ऑयल यूज़ में ले सकते हैं। ऑयल डालने के बाद में उसको अब हम चम्मच की सहायता से चारों तरफ अपनी कढ़ाई में फैला देंगे, जिससे हमारा हांडवा का जो मिश्रण है या सूजी के चीले हैं वो चिपके नहीं, आसानी से वो निकल जाएं। तो इस तरीके से आप इसको फैला दें। अब इसको फैलाने के बाद में जब आपकी कढ़ाई अच्छी तरीके से गर्म हो जाए तो उसमें हमें चुटकी भर राई डालनी है। राई अच्छी तरीके से चटक जाए उसके बाद अब हम अपना दो चम्मच पेस्ट डालेंगे सूजी का। और ये पेस्ट डालने के बाद आपको इसको बीच में हल्के हल्के हाथ से इस तरीके से फैलाना है। इसको ना तो हमें ज़्यादा मोटा रखना है और ना ज़्यादा पतला। और इसका साइज़ भी आप ज़्यादा बड़ा ना रखें, क्योंकि जब आप इसको पलटोगे तो इसको टूटने का बहुत ज़्यादा डर रहता है। मीडियम साइज़ का ये मैंने बनाया है। अब इसको हम बिल्कुल जब ये प्लेन हो जाए अब ढक देंगे इसको।
फिक्स तीन मिनट बाद हम अपना ढक्कन हटा के देखेंगे तो ऊपर से देखिए ये पूरी तरीके से सूख गया है और साइड से इसमें ब्राउन कलर आ गया है। अब इसको हम पलट देंगे। गैस का फ्लेम आप बिल्कुल लो रखें। और देखिए एक तरफ से पूरी गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब इसमें आप साइड से थोड़ा सा ऑयल और डाल दें। बहुत ही आसान तो है, साथ में ये बहुत हेल्दी भी होता है, खाने में टेस्टी भी होता है और दो आप हांडवा खाने के बाद में आपको भूख भी नहीं लगेगी। पढ़ाई के दौरान आप इसको ले सकते हैं, अभी एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं तो आप इस तरीके से हल्का फुल्का कोई भी नाश्ता लें, क्योंकि जब हमारा पेट भर जाता है तो पढ़ने में बहुत दिक्कत आती है, बैठ नहीं पाते हैं। अब इसमें साइड से मैंने ऑयल डाल दिया है। अब इसको हमें दोनों तरफ से अच्छे तरीके से उलट पलट करके गोल्डन ब्राउन होने तक सेकना है। हांडवा को शुरुआत में आपको पलटा उसमें तभी लगाना है जब वो पूरा साइड से ब्राउन हो जाए। उससे पहले यदि आप उसमें पलटा लगाओगे तो वो टूटने का डर रहेगा। अब तीन मिनट बाद मैं वापस इसको पलट रही हूँ और देखिए ये इधर से भी गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो इस तरीके से आपको दोनों तरफ से आराम आराम से पलट के बनाना है। और देखिए कितना आसान है इसे बनाना। और हमारा सूजी का हांडवा बोल दीजिए, सूजी का चीला बोल दीजिए, बन के तैयार हो गया है। इसे आप हरे धनिए की चटनी या टमाटर की चटनी के साथ जगन्नाथ जी को ऑफ़र करें। और आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसको और लोगों को भी शेयर करें। और देखिए दोनों तरफ से ये बहुत ही क्रिस्पी बनके तैयार हुआ है और अंदर से ये सॉफ्ट है और देखने में भी ये कितना यमी लग रहा है, साथ में खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी होता है। तुलसी दल रखें, जगन्नाथ जी को ऑफ़र करें। जैसा खाएंगे अन्न वैसा होगा मन, इसलिए शुद्ध और सात्विक प्रसाद लें। चैंटिंग करना बिल्कुल भी ना भूलें। हरे कृष्णा।